बच्चे क्या बेड पर दौड़ेंगे, सपना में दौड़ेंगे कि अपने रूम में दौड़ेंगे? रूम भी लॉज का ऐसा कब्र के जैसा रहता है जिसमें दौड़ नहीं सकते हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री जी, आप बेरोजगारी दूर करने की का जो शपथ ले रहे हैं, तो बेरोजगारी दूर करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है कि दस हजार बच्चों की बेरोजगारी को दूर किया जा सके। और दस हजार बच्चों की बेरोजगारी को दूर करने के लिए यह नितांत आवश्यक है कि जब तक कोरोना की स्थिति सामान्य नहीं हो जाती है, जब तक Park, Park हो, ग्राउंड हो, खुल नहीं जाता है, तब तक आप इनकी परीक्षा के date को टाल दीजिए, Physical के date को टाल दीजिए। दूसरा डिसीजन यह अभी तक क्यों नहीं आया कि वन, वनपाल वनरक्षी का जिस तरह Physical स्थगित किया गया है, उसी तरह ये सिपाही का भी Physical जो 28 जनवरी से होने वाला था, इसको तत्काल प्रभाव से स्थगित किया जाता है। जब यह, जब स्थिति सामान्य होगी तो ऐसी परिस्थिति में बच्चों को, बच्चे के लिए फिर से नया date निकाला जाएगा। 28 जनवरी को अगर परीक्षा लिया जाता है बच्चों के साथ, Physical लिया जाता है, तो बच्चों के साथ विश्वासघात होगा। सच पूछे तो बच्चों को आत्महत्या के लिए मजबूर किया जाएगा, क्योंकि बच्चे पढ़ लिख के किसी तरह से बेचारे पास किए, अब पास करने के बाद Physical पर ही मेरिट बनेगा और Physical पर ही मेरिट बनेगा। और जहाँ पर अब है कि आपको तैरना है और समुद्र है ही नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं आदेशपुरी। चौरासी सौ पंद्रह सिपाही का Physical 28 जनवरी से रखा गया है और आपको बताएं 20 दिन काफ़ी क्रूशियल है और ऐसे में पूरे राज्य के जितने भी स्कूल हैं, कॉलेज हैं, Park हैं, सभी बंद कर दिए गए हैं। अब छात्रों के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि वो 20 दिन नहीं दौड़ेंगे तो कैसे वो Physical देंगे और Physical पर ही मेरिट बनने वाला है। एग्जाम के date को आगे बढ़ाने की बात की जा रही है। हमारे साथ है रहमान सर, उन्हीं से जानेंगे कि कितना ज़रूरी है एग्जाम की date को आगे टालना। सर, 20 दिनों का पूरा बंद कर दिया गया है और Physical ही मेन है इस परीक्षा में, कहाँ दौड़ेंगे आखिर वो?
देखिए, अभी तो सबसे बड़ा अस-, आपको, आपके India Top को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने उन बच्चों की आवाज़ उठाई है जो बिल्कुल मासूम हैं, और सिपाही का फॉर्म भरने वाले बच्चे मासूम और गरीब परिवार के होते हैं, बहुतर मैंने देखा है। तो एक बात हमको ये समझ में नहीं आ रही है कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी छात्र राजनीति के ऊपर हैं, छात्रों के दर्द को भी समझते हैं, कोई अंबानी खानदान से तो थे नहीं। तो एक सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपने स्कूल बंद कर दिया, कॉलेज बंद कर दिया, कोचिंग बंद कर दिया, मॉल बंद कर दिया, Park बंद कर दिया, सब फील्ड बंद कर दिया, बच्चे इधर दौड़ नहीं सकते, गांधी मैदान बंद कर दिया, मोइनुल हक स्टेडियम बंद कर दिया, पटना कॉलेज, साइंस कॉलेज, जहाँ भी ग्राउंड था आपने बंद कर दिया। और उसके बाद आपका दूसरा डिसीजन ये अभी तक क्यों नहीं आया कि वन वनपाल वनरक्षी का जिस तरह Physical स्थगित किया गया है, उसी तरह ये सिपाही का भी Physical जो 28 जनवरी से होने वाला था, इसको तत्काल प्रभाव से स्थगित किया जाता है। जब यह जब स्थिति सामान्य होगी तो ऐसी परिस्थिति में बच्चों को, बच्चे के लिए फिर से नया date निकाला जाएगा। मैं स्पष्ट रूप से आपको बता दूं आदेश कि अभी वर्तमान में 28 जनवरी को अगर परीक्षा लिया जाता है बच्चों के साथ, Physical लिया जाता है, तो बच्चों के साथ विश्वासघात होगा। सच पूछे तो बच्चों को आत्महत्या के लिए मजबूर किया जाएगा, क्योंकि बच्चे पढ़ लिख के किसी तरह से बेचारे पास किए, अब पास करने के बाद Physical पर ही मेरिट बनेगा और Physical पर ही मेरिट बनेगा। और जहाँ पर अब है कि आपको तैरना है और समुद्र है ही नहीं, तैरना है नदी है ही नहीं, तो ऐसी परिस्थिति में बच्चे क्या करें? बच्चे कहीं दौड़ नहीं सकते हैं, रोड पर दौड़ेंगे तो उनका पैर खराब हो जाएगा। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, गंगा ऊपर जा रहे हैं तो ठंडा मार दे रहा है, जैसे प्रमोद को मार दिया, और दूसरी तरफ उधर से लोग भी भगा रहे हैं। अब बच्चे क्या बेड पर दौड़ेंगे, सपना में दौड़ेंगे कि अपने रूम में दौड़ेंगे? रूम भी लॉज का ऐसा कब्र के जैसा रहता है जिसमें दौड़ नहीं सकते हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री जी, आप बेरोजगारी दूर करने की का जो शपथ ले रहे हैं, तो बेरोजगारी दूर करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है कि दस हजार बच्चों की बेरोजगारी को दूर किया जा सके। और दस हजार बच्चों की बेरोजगारी को दूर करने के लिए यह नितांत आवश्यक है कि जब तक कोरोना की स्थिति सामान्य नहीं हो जाती है, जब तक Park, Park हो, ग्राउंड हो, खुल नहीं जाता है, तब तक आप इनकी परीक्षा के date को टाल दीजिए, Physical के date को टाल दीजिए। यह बहुत बड़ा एहसान होगा बच्चों के साथ, क्योंकि बच्चों की बेरोजगारी तो दूर होगी, साथ ही साथ ये कोरोना रूपी समस्या से भी दूर हो जाएंगे। अगर बच्चे कहीं, कहीं भी दौड़ रहे हैं, बिना दौड़े कोई पाँच मिनट के अंदर दौड़ सकता है? आप ही सोचिए, जब ऐसा संभव नहीं है तो माननीय मुख्यमंत्री को चाहिए कि अविलंब बिना कुछ सोचे समझे, चूंकि बच्चों में जबरदस्त तनाव है, मानसिक रूप से जूझ रहे हैं वो, वैसी परिस्थिति में आप तुरंत एक आप आज्ञा दीजिए और आज्ञा दे के इसको अट्ठाईस तारीख से होने वाले Physical को टाल दीजिए, क्योंकि अट्ठाईस तारीख से अगर Physical टल जाता है तो बच्चों को समय मिलेगा और बच्चे को समय मिलेगा तो बच्चे निश्चित रूप से आपको इसमें पास करेंगे और दस हज़ार बच्चों की कम से कम बेरोजगारी तो निश्चित रूप से दूर होगी। और माननीय मुख्यमंत्री जी ऐसा करेंगे, मुझे लगता है ऐसा करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, ऐसा कर क्यों नहीं रहे हैं, इसका मुझे चिंता हो रही है, बच्चों को भी चिंता हो रही है, उनके गार्जियन को भी चिंता हो रही है। इसलिए निश्चित रूप से मुख्यमंत्री जी आपसे नम्र निवेदन है, आयोग से भी नम्र निवेदन है कि आपके बस की नहीं है तो चिट्ठी लिख के भेजिए गृह विभाग को कि इनके Physical के date को 28 जनवरी से उस समय तक के लिए बढ़ा दिया जाए जब तक कि ग्राउंड फील्ड खुल नहीं जाता है और कोरोना की स्थिति सामान्य नहीं हो जाती है।
सर, एक और ऑप्शन है कि अगर date नहीं बढ़ता है तो दो घंटा सुबह दो घंटा शाम के लिए ग्राउंड को खोला जाए, गांधी मैदान खोला जाए, मोइनुल हक स्टेडियम खोला जाए, ये सब हो सकता है।
देखिए आदेश, ये कोरोना का टाइम फिक्सेशन नहीं है कि दो घंटा में आएगा।
कोरोना सटने से भी होता है और दो घंटा में आएगा तो उतना ही भीड़ लगेगी, दो घंटा सुबह दो घंटा शाम में, कि हम अन्य दिनों से ज़्यादा भीड़ लगेगी। यह इस ऑप्शन से मैं किसी भी कतई तैयार नहीं हूँ। इसका एकमात्र ऑप्शन है कि आप इसके date को बढ़ाइए, जैसे वनपाल और वनरक्षी के Physical का date बढ़ा है, उसी तरह 28 जनवरी से होने वाले सिपाही का के Physical का भी date बढ़ाइए। दूसरा कोई रास्ता नहीं है, ना कोई रास्ता हो सकता है।
सर, गंगा उस पार जाते हैं, नाव पर बैठ के जाते हैं दौड़ने के लिए, कितना सर खतरनाक है नाव पर भी बैठ के जाना, बहुत ज़्यादा लोग बैठ के जाते हैं। गंगा बहुत ही चौड़ी नदी है, ठंडा का समय है, वहाँ भी सुन रहे हैं हटा दिया गया वहाँ पर।
देखिए, वहाँ भी हटा दिया गया, बिल्कुल सही बात है। बहुत सारे बच्चे हमारे पास भी आए थे। देखिए, Physical में, दरोगा के Physical में तैराक कोई ऐसा मुद्दा नहीं है कि उसमें तैराकी जानता हो, इसलिए बहुत सारे बच्चे तैरना भी नहीं जानते हैं। बहुत सारे बच्चों के साथ दिक्कत यह है कि अगर गंगा में गिरिए गए तो इति श्री भव है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि गंगा में मैं गया हूँ, आपके साथ खुद गया हूँ, एक गंगा के उस बालू पर जाने के क्रम में एक सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि हवा ऐसा चलता है जिसे लगता है कि हड्डी को छेद कर देगा। तो बच्चे जब रहें ही नहीं, बचेंगे ही नहीं, और जब उनको उनकी तबीयत खराब हो जाएगी तो वैसी परिस्थिति में बेचारे दौड़ के क्या करेंगे। तो ये बिल्कुल गलत बात होगी कि गंगा ऊपर कोई सोल्यूशन नहीं है। अब मान लिया गंगा जहाँ पर नहीं है, गंगा नहीं है, कहाँ कहीं उस तरह की व्यवस्था नहीं है, तो लड़के क्या करेंगे? तो वैसी परिस्थिति में इसका कोई ऑप्शन नहीं है। एकमात्र ऑप्शन, एक मांग है मेरी छात्रों के गुरु होने के नाते माननीय मुख्यमंत्री से कि 28 जनवरी से होने वाले Physical के date को आप अविलंब बढ़ा दीजिए, ताकि बच्चे जो मानसिक रूप से अभी प्रताड़ित हो रहे हैं उन शांत हो जाए, और जब स्थिति सामान्य होगी आप दौड़ाइएगा, कोई उसमें फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन दो घंटा सुबह दो घंटा शाम खोलना, गंगा के उस पार दौड़ना, वहाँ भी भगा रहा है सब, और तो वैसी परिस्थिति में बच्चों के साथ खिलवाड़ है, बच्चों के साथ नहीं, बच्चों के ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ है, ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ है। इसलिए प्लीज माननीय मुख्यमंत्री जी, प्लीज आयोग के अध्यक्ष और कर्मचारी अध्यक्ष और सचिव महोदय जी, 28 तारीख वाला date बढ़वाइए, स्थिति सामान्य होगी तो वैसी परिस्थिति में आप इनका date निकालिएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
तो परीक्षा का date जो है 28 जनवरी से आगे बढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि कोरोना का भी प्रसार हो रहा है और 20 दिन काफ़ी अहम होते हैं। बिना Physical तैयारी के वो कैसे मेरिट में अपना स्थान ला पाएंगे? तो ऐसी परिस्थिति में परीक्षा को आगे के लिए बढ़ा देना ही सबसे सटीक उपाय लगता है और ऐसा कर, करना भी चाहिए आयोग को, सरकार को, क्योंकि आपको बताएं कि चालीस हज़ार के आसपास कैंडिडेट पास हुए हैं इस परीक्षा में और चौरासी सौ पंद्रह का चयन होने वाला है। और कोरोना जिस तरह बढ़ रहा है अभी, जिस तरह उसका प्रसार हो रहा है, ऐसे में संभावना है कि पार्कों में भी वो जाते हैं, भीड़ होती है तो संक्रमित हो सकते हैं। तो छात्र हित में, राज्य हित में ये आवश्यक है कि इस परीक्षा को तब तक के लिए आगे टाल दिया जाए जब तक जब तक जो है स्थिति सामान्य नहीं होती होती है, कोरोना फिर से कम नहीं हो जाता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।